Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So official answer key release होने के बाद सारे रैंक प्रिडिक्टर ने उसके अकॉर्डिंग जो है कि अपना आंसर की डाल दिया था। तो अब ऑफिशियल रैंक प्रिडिक्टर के हिसाब से आपके मार्क्स आपके you know window पे शो हो रहेंगे, जैसे कि मेरा यहाँ पे शो हो रहा है। And the number of candidate stable हो चुके हैं, ज़्यादा लोग अब चेक नहीं कर रहे हैं। It means कि जितने लोग चेक करने चाहिए थे वो अभी कर चुके हैं। एंड एक दो दिन में और मान लो कि 600, 700 या मैक्सिमम 1000 पीपल विल और चेक करने वाले हैं मेड इजी की। It means कि सिचुएशन लेवल आ गया है और उसी के अकॉर्डिंग जो आपका रैंक है वो शो हो रहा है, ठीक है। एंड इससे जो अभी आपका करंट रैंक शो कर रहा है, जैसे अभी मेरा रैंक शो कर रहा है 1195 आउट ऑफ अप्रॉक्स 6200 स्टूडेंट, ठीक है। तो इससे ज़्यादा वेरिएशन अब नहीं आएगा, लेकिन फाइनल जब रिजल्ट पब्लिश होगा कितने रैंक तक जा सकता है ये हम अनुमान लगाएंगे अपकमिंग वीडियो में, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर बताने जा रहे हैं कि इस बार gate 2024 gate 2023 से कैसे अलग है, ठीक। जैसे मैंने बताया कि जो यहाँ पे दिख रहा है कि बहुत ही कम मार्क्स, यू कैन सी अभी यहाँ पे शो हो रहा है 42.34, राइट, बट उसमें कितना रैंक दिख रहा है 1195। और gate 2023 में सेम मार्क्स पे रैंक था अराउंड 3000 मेन रिजल्ट में, ठीक है। बट यहाँ पे रैंक कम शो हो रहा है। इसका मतलब ये है कि, कि इस बार जो नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर्ड हुए हैं gate 2024 में वो प्रीवियस ईयर से कम है, ये तो श्योर हो गया, क्योंकि जो नंबर ऑफ स्टूडेंट अभी चेक किए हैं वो प्रीवियस ईयर से कम है, you can see. And second thing कि मैं आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ कि जो टॉपर के मार्क्स हैं, प्रीवियस ईयर टॉपर के मार्क्स ज़्यादा शो हो रहे थे, मतलब बहुत ही ज़्यादा आ रहे थे, अराउंड 85 या 90 के करीब शो हो गया था। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो दो स्टूडेंट अभी हैं जो 76 से, से, अ, 80 के बीच में स्टूडेंट है, मतलब 76 से 80 के बीच में अभी तक दो स्टूडेंट से हुए हैं, ठीक है। इससे ये प्रूव होता है कि जो पेपर का डिफ़िकल्टी लेवल कह लो वो ज़्यादा था, ठीक है, एंड पेपर लेंथी था, ठीक। बट उससे भी ज़्यादा डिस्टर्बिंग ये है इस साल के पेपर में कि जो नंबर ऑफ रॉन्ग क्वेश्चन है या रॉन्गली फ्रेम है वो बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। क्योंकि अभी भी स्टूडेंट ऑफिशियल आंसर की आने के बाद भी उस आंसर की से सेटिस्फाइड नहीं है। रीजन, क्योंकि स्टूडेंट को पता है कि बहुत सारे ऐसे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि अभी उनके अकॉर्डिंग आंसर्स नहीं आ रहे हैं, या तो वो मार्क्स टू ऑल में जाने वाले हैं, ठीक। तो वन थिंग तो श्योर हो गया कि जो इस बार 2024 में स्कोर है वो भी इंक्रीज होने वाला है as compare to previous year on the same marks and rank बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव होने वाला है, ठीक है। तो इस बार रैंक काफ़ी अच्छा आने वाला है। इवन मिनिमम स्कोर पे भी, मिनिमम स्कोर I mean जो थर्टी फोर्टी पाए हैं उनका भी रैंक इस बार अच्छा होने वाला है as compare to previous year, ठीक है। तो ये दो एडवांटेज है। I think cut off भी थोड़ा सा रिड्यूस हो जाएगा क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट कम हो गए, ठीक है। लेकिन सबसे ज़्यादा अभी जो ब्लंडर किया है iisc bangalore ने कि नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत ही राउंड कर दिया, जैसे मैंने बताया। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें 63 पे कुछ स्टूडेंट का अपना मानना है कि जिन्होंने आंसर लगाया है 99 पॉइंट समथिंग, वो ये कह रहे हैं ये होना चाहिए according to the question, and कुछ ये कह रहे हैं कि मार्क्स टू ऑल होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो स्टूडेंट अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग फाइट करते रहेंगे, लेकिन द मेन थिंग इज़ कि आपको चैलेंज करना है। अगर आपको नंबर पाने हैं 99.67 या जो भी आंसर उसके अकॉर्डिंग, या marks to all, individual student को उसके अकॉर्डिंग अपनी बात रखनी होगी स्क्रूटनी में, ठीक है। तो ऐसे तीन या चार क्वेश्चन हैं जिस पे स्टूडेंट बात कर रहे हैं। अ, दूसरा क्वेश्चन था ब्लैंकिंग वाला, जैसे आपके स्क्रीन पे ये दिख रहा है, इसमें भी बहुत सारे इवन, अ, कोचिंग वाले एंड, अ, स्टूडेंट कोटेशन दे रहे हैं कि इस बुक में ऐसे मेंशन्ड है तो ये होना चाहिए, इस बुक में ऐसे मेंशन्ड है तो ये होना चाहिए। तो ये, अ, इंडिविजुअल यू नो ओपिनियन चलता रहेगा, बट, अ, आफ्टर ऑल हमें तो स्क्रूटनी में भेजना पड़ेगा ना, अगर जो भी इसका रिजल्ट हो। आई होप कि आप जैसा सोच रहे हैं वैसा हो, लेकिन इन द लार्जर नंबर सबको बेनिफिट करे तो ज़्यादा बेटर है। हाँ ठीक है। वैसे एक क्वेश्चन और बात हो रहा था कि वो फ्लो वाला, फ्लो वाला क्वेश्चन जो पाइप के थ्रू फ्लो है, कि कोचिंग वालों ने, सारे कोचिंग वालों ने अलग आंसर दिया था, बट यहाँ पे ऑफिशियल आंसर की में दूसरा आंसर है। उसके बाद एक क्वेश्चन और है हीट फ्लो वाला, जिसमें कि एक्सपोनेंशियल आंसर दिया हुआ है, लेकिन, अ, बहुत सारे कोचिंग वाले बोल रहे हैं कि इसमें से कोई भी आंसर सही नहीं है। तो ये चार पोटेंशियल क्वेश्चन है जिसको कि आप स्क्रूटनी के लिए अप्लाई कर सकते हो। हाँ डेफिनेटली आपको आपस में नहीं फाइट करना है, आपको iisc bangalore से फाइट करना है in a good way so that आपका स्कोर मैक्सिमाइज हो सके। हाँ तो ये चार क्वेश्चन पोटेंशियल कैंडिडेट हैं, ये डिस्कस हो गया था। तो लेट्स सी क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट आता है सबकी gate स्कोर पे एंड रैंक पे, उसके अकॉर्डिंग फर्दर हम देखेंगे कि आपको क्या मिल सकता है, like P S U, I I T, N I T. तो उसके लिए आपको क्या करना है, जस्ट मेरे साथ कनेक्ट हो जाना है and time to time update लेते रहना, ठीक है। यहाँ पे आपको मीनिंगफुल वीडियो मिलेंगे, ठीक। Thank you so much.